गाइस वेलकम है आपका मेरे चैनल पे। आज हम बनाएँगे आलू और मटर के कटलेट्स। उसके लिए हमने चार बड़े आलू को बॉईल करके लिया है, साथ में आधी कटोरी मटर को भी बॉईल करके लिया है। दोनों को अच्छे से मैश कर लेंगे। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर्स ऐड किए हैं। साथ ही मैं इसमें ब्रेड ऐड करूँगी। तो उसके लिए मैंने चार ब्रेड्स ली हैं बेसिकली। उनको मैं तोड़ के भी डाल सकती हूँ, साथ ही साथ मैं उसको अपने चॉपर में अच्छे से चला के उनके ब्रेड क्रम्स बना के भी उसमें ऐड कर सकती हूँ। ब्रेड क्रम्स बनाने से थोड़ा सा इजी हो जाता है हमारा जो मिश्रण है वो अच्छे से बाइंड हो पाता है, इसलिए। देखिए, बहुत अच्छे से चॉपर में इसके ब्रेड क्रम्स बन जाते हैं। हम इसे भी मसाले में ऐड कर लेंगे। इसके अलावा मसालों में मैंने लिया है स्वादानुसार नमक, छोटी आधा चम्मच के बराबर मैंने इसमें हींग डाली है और मैंने गरम मसाला डाला है छोटा आधा चम्मच। साथ में मैंने डेढ़ चम्मच के बराबर इसमें लाल मिर्ची का यूज़ किया है। आप चाहें तो हरी मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही थोड़ा सा धनिया पाउडर मैंने इसमें ऐड किया है। और इसके साथ साथ डेढ़ चम्मच के बराबर मैंने इसमें चाट मसाला यूज़ किया है। इस सभी को मिला के हम लोग एक बढ़िया सा मसाला तैयार कर लेंगे टिकिया के लिए या कटलेट्स के लिए। साथ ही में मैंने तेल गर्म होने रख दिया है और चीज़ के क्यूब्स को स्क्वायर्स में छोटा छोटा काट लिया है। अब मैं टिकिया के लिए थोड़े से आलू लूँगी, उसे गोल शेप में करके कटोरी जैसा बना लूँगी। उसमें आप ध्यान रखें आपका आलू का ये टिकिया बिल्कुल चिकना होना चाहिए। इसमें मैंने बीच में एक चीज़ क्यूब रख के इसको चारों तरफ से मसाले से अच्छे से पैक कर दिया है। एक अच्छा राउंड मसालेदार टिकिया का हम बना लेंगे। और क्योंकि हमें इसको करारा बनाना है तो हम इसको मीडियम फ्लेम पे तलेंगे। मीडियम फ्लेम पे करारे होने तक हम इसे तलेंगे और फिर तेज़ फ्लेम पे हम इसको कुरकुरे होने तक तलेंगे। आप इसी तरह और टिक्कियाँ बना के इसमें ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो टिकिया गोल शेप में बना सकते हैं या इस कटलेट्स के शेप में भी बना सकते हैं। अच्छे से फ्राई हो जाने पर हम इनको निकाल लेंगे और हरी पुदीने की चटनी के साथ और दूध के साथ सर्व करेंगे।